Hello hello welcome back to my channel preetidiaries में मैं प्रीति झा बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं बनाने वाली हूँ moong dal ki kachori और halwai style aalu ki sabji. मूंग दाल को मैंने ओवरनाइट पानी में रख दिया था, अभी मैं धोऊँगी उसको फिर से एक दो पानी से, उसके बाद पीस लेंगे। दाल अच्छी तरह से साफ़ हो गया है, अब इसे हम पीसेंगे। बिल्कुल दरदरा पीसना है, महीन बिल्कुल नहीं होना। कचौड़ी के लिए दरदरा दाल ही चाहिए। इसे थोड़ा सा ही चलाकर इसे दरदरा पीस लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल देंगे, ज़्यादा डालने पर वो महीन हो जाएगा। हल्का पानी डालने के बाद इसे हम पीस लेंगे। उसके बाद हम इसे हल्का भूनेंगे। तो चलिए भूनने की तैयारी करते हैं। तो सबसे पहले मैं एक पैन गैस पर चढ़ा लूँगी और उसमें थोड़ा सा जीरा, सरसों तेल डालने के बाद आधी चम्मच मेथी भी मैंने डाली है। उसके बाद धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर, आप जितना खाते हो आप डाल सकते हैं, मैं थोड़ा ही खाती हूँ। तो वो डालने के एक से डेढ़ मिनट के बाद मैंने पिसा हुआ दाल डाल दिया। दाल को एकदम चलाते हुए रहना है चम्मच से कि ताकि वो नीचे चिपके नहीं। तो इस तरह से दाल जब हो जाए, अलग-अलग दिखने लगे, तो फिर हम इसमें एक से दो चम्मच बेसन डाल देंगे। बेसन डालने के बाद हमारा जो दाल है वो बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा और वो कचौड़ी में भरने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो दो से चार मिनट पकाने के बाद वो इस तरीके से हो गया है। अब हम इसे गैस से नीचे उतार लेंगे। मैं यहाँ कचौड़ी की तैयारी कर रही हूँ, तो इसके लिए मैंने मैदा, नमक, ऑयल और बेकिंग सोडा भी एक चम्मच या आधी चम्मच, मैंने तो आधी चम्मच ही लिया है, उसे लेकर अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे डो तैयार करने के लिए के लिए। तो यहाँ मेरा डो तैयार हो चुका है। थोड़ा सा ऑयल लगाकर हम इसे कुछ देर के लिए ढककर रख देंगे ताकि ये अच्छे से बन जाए। तो यहाँ मैं सब्जी के लिए तैयारी कर रही हूँ। तो आलू को मैंने उबाल लिया था, इसमें मैं पानी डालकर रख दूँगी। ये बिल्कुल हलवाई वाली aalu ki sabji है, आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो जीरा सरसों तेल में डाल दिया मैंने, एक प्याज डाल दिया है। अब इसमें थोड़े से मसाले डाल दूँगी, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर। डालने के बाद इसमें मैं डाल दूँगी टमाटर। बहुत ही इजी तरीके से बनकर जल्दी झटपट तैयार हो जाता है। कचौड़ी पूरी सबके साथ खा सकते हैं। हलवाई बिल्कुल यही तरीक़ा से बनाता है, उसके हाथ का सब्जी बहुत ही टेस्टी होता है। तो आप भी अपने घर पर हलवाई के तरह सब्जी बना सकते हैं सिर्फ पाँच से दस मिनट के अंदर।
जब टमाटर हमारे गलने शुरू हो जाएँगे तो हम इसमें नमक डाल देंगे कि नमक से टमाटर बिल्कुल अच्छी तरह से गल जाएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डालने के बाद एक मिनट चलाने के बाद मैं इसमें आलू, जो इसमें मैंने पानी डालकर रखा हुआ था वो डाल दूँगी। पानी, आलू डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद तेज़ आंच पर इसे दो से तीन मिनट तक पकाना है। जब ये लगे कि अब एक दो मिनट के बाद हम इसे उतारेंगे तो फिर हम डाल देंगे गरम मसाला। देखिए कितना टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गया है पूरी पराठा कचौड़ी के साथ खाने के लिए। यहाँ मैं कचौड़ी को भर लिया है, उसके अंदर उसका लोई बना के उसके बाद उसके अंदर एक दो चम्मच फीलिंग डाल के भर लिया। अब मैं इसे धीमी आंच पर गैस पर तल लूँगी। बहुत ही टेस्टी बनता है, आप लोग भी ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए, खाइए और सबको खिलाइए। आज मैं आप लोग के साथ कान्हा जी को मैं कैसे नहलाती हूँ, मेरे पास ज़ीरो साइज़ के कान्हा जी हैं वो भी बताऊँगी, तो आप लोग देखते रहिए। देखिए मेरी एकदम क्रिस्पी कचौड़ी बनकर तैयार है। तो आ गया ना आपके मुंह में पानी, कोई बात नहीं, पानी आ भी गया तो जाइए और जल्दी से अपने किचन में बनाइए, क्योंकि जिन चीज़ों से बनी है वो आपके किचन में ही अवेलेबल है। तो यहाँ मेरे छोटे से लड्डू गोपाल जो कि ज़ीरो साइज के हैं, उनके नहाने की तैयारी कर रही हूँ मैं। एक बर्तन में कुमकुम से मैं बनाने के बाद इसमें दो तीन तुलसी के पत्ते डाल दूँगी, थोड़े से फूल डाल देती हूँ। उसके बाद अपने छोटू से लड्डू गोपाल जी को उसमें रख कर उनको नहलाती हूँ। ठाकुर जी को बिल्कुल बिना कपड़ों के नहीं नहलाना चाहिए, उन्हें नंगे बिल्कुल नहीं रखना चाहिए, कुछ भी थोड़ा सा वो कपड़ा उनके ऊपर रहना ही चाहिए। लड्डू गोपाल जी को मैं सबसे पहले कच्चे दूध से स्नान करवा रही हूँ। उसके बाद गंगा जल डालकर इनको हम नहाएंगे। थोड़े से दूध डालकर मैं और इनको नहला दूँगी। नहलाने के बाद मैं क्या करूँगी वो आगे वीडियो में आप ज़रूर देखिएगा। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना ना।